Hi guys, I'm Sam back with a new video. Welcome to my channel Bulls Empire. So guys, आज हम डिस्कस करने वाले हैं दो स्टॉक्स के बारे में, बट उससे पहले डिस्क्लेमर है कि ये कोई बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आप कोई पोजीशन बनाते हैं तो खुद की रिसर्च ज़रूर कीजिएगा। और सेकंड थिंग is कि इसमें मेरी या मेरे क्लाइंट्स की पोजीशन हो सकती है गाइस। तो गाइस, पहला स्टॉक जो अपना है वो टाटा की कंपनी है, tinplate कंपनी। तो बेसिकली मेटल्स में डील करने वाली कंपनी है और आप इसके फंडामेंटल्स चेक करेंगे तो बहुत ही अच्छी हैं गाइस। और इसने एक अच्छी खासी मूव दी थी फ्राइडे को, बट the thing is कि आज इसमें कंसोलिडेशन चली है, तो इस पर नज़र रखिएगा गाइस। मेरे इसके लिए टारगेट्स जो रहेंगे वो 400 प्लस के रहेंगे और जो स्टॉप loss रहेगा वो 340 का रहेगा, तो इस पर नज़र रखिएगा गाइस। एंड दूसरा स्टॉक है इंगरसोल। वैसे तो गाइस ये स्टॉक आज मुझसे मिस हो गया क्योंकि मेरी नज़र में ये स्टॉक आया था कुछ 1400 के अराउंड, बट मैं किसी और चीज़ में बिज़ी हो गया और मैं इस पर ध्यान नहीं दे पाया और ये 1600 का हाई लगा के गया आज। तो 200 पॉइंट्स की मूव मेरे नज़र में आने के बाद इसने दी है। चलो, but anyway I just missed it. तो इसको डिस्कस करने का रीज़न ये है गाइस, इसने एक ब्रेकआउट दिया है, आप देख सकते हैं। तो कुछ 1500 का जो था इसका प्रीवियस हाई था और 1500 के लेवल को इसने ब्रेक किया, जहां से ये कई बार रिवर्स हुआ है, ये देख रहे हैं आप। तो अराउंड 5-6 टाइम्स यहाँ पे आया तो इसमें सेलिंग I, but आज इसने इसको भी ब्रेक किया है। तो इस पर नज़र रखिएगा गाइस। मुझे लगता है ये आने वाले कुछ दिनों में आपको 1600 से 1600 से ऊपर मिलेगा। तो अगर आप इसमें पोजीशन बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। 1420 का आप स्टॉप loss रखेंगे और CMP पे पोजीशन बनाई जा सकती है गाइस। ठीक है, 1530 से 1500 तक के बीच में इसे एक्यूमुलेट कीजिएगा पोजीशन बनाने के लिए, और 1420 का स्टॉप loss रखिएगा और टारगेट 1600 से ऊपर के रहेंगे गाइस, 1600 प्लस के टारगेट्स रहेंगे। अब हम देखते हैं जो स्टॉक मैंने आपको कल यहाँ पे आपके साथ डिस्कस किए थे उनकी क्या परफॉर्मेंस रही। एक तो था गाइस GSCL, तो GSCL guys यहाँ पे 493 पे क्लोज़ हुआ था और आज ये ओपन हुआ है 506 पे एंड लो बनाया इसने 503 का, 502 या 503, 500 का लो बनाया गाइस। तो आपको कल वाले प्राइस के अराउंड ही मिल गया होगा ये, और इसने हाई लगाया है 535 का। तो गाइस 7% की मूव दी है और INTRADAY में आपको 7% मिल गया, तो आपको ओवरनाइट पोजीशन क्यों रखनी है गाइस। मेरे टारगेट 550 के थे और 535 का हाई इसने बना दिया, तो ऑलमोस्ट टारगेट के पास ही पहुंच गया। ठीक है गाइस, तो I hope कि आप सब ने इसमें पैसे बनाए होंगे आज। एंड दूसरा था गाइस त्रिवेणी। तो गाइस देख सकते हैं कि ये कल की जो क्लोजिंग थी इसकी कुछ 300 के आसपास थी और वहीं पे ये आज खुला है। ये देख सकते हैं बिल्कुल भी कोई गैप नहीं है, वहीं पे खुला है। तो गाइस 304 से इसने 358 का हाई बनाया, तो 54 पॉइंट्स की मूव इसने दी और 54 पॉइंट 15-16% की मूव आपको त्रिवेणी में आज मिल गई गाइस। तो INTRADAY में जिसने भी इसमें पोजीशन बनाई होगी आपने अच्छा खासा मूव या अच्छा खासा PROFIT बुक किया होगा त्रिवेणी में। तो congratulations guys for the both of the stocks जिसने भी इसमें पोजीशन बनाई मेरी वीडियो देखने के बाद। तो अब आपके लिए नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए INGERSOL RAND है and tin plate of India है। ठीक है गाइस, उन दो स्टॉक्स पे नज़र रखिएगा गाइस एंड ज़्यादा से ज़्यादा मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए एंड मेरी वीडियोस को लाइक ज़रूर किया कीजिए गाइस, क्योंकि ये सब रिसर्च, ये टाइम स्पेंडिंग मैं सिर्फ आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहा हूँ। और आप मेरी पिछले 6 महीने की जितनी चाहे वीडियोज़ उठा के देख लीजिए, every single given stock work well, every single. तो मुझे नहीं लगता आपको किसी और चैनल पे भी जाने की ज़रूरत है। ठीक है, मेरा दिया स्टॉक 2 दिन नहीं चलेगा, 4 दिन नहीं चलेगा गाइस, बट उसके बाद चलेगा ज़रूर। हम स्विंग ट्रेडिंग करते हैं, INTRADAY में आपको 5-5% मिल रहा है और स्विंग ट्रेडिंग में 5-7% लेने के लिए 2-4 दिन 5 दिन की वेट भी करनी पड़ सकती है। तो I mean to से कि बट जितने स्टॉक्स मैं आपके सामने लाता हूँ guys, mostly most of them are fundamentally strong and rest of them are और all of them are technically strong.
तो अब जैसे त्रिवेणी है, ये फंडामेंटली भी स्ट्रांग है, टेक्निकली भी। Tin plate of India fundamentally भी स्ट्रांग है और टेक्निकली भी। तो ज़्यादातर जो मैं स्टॉक आपके साथ डिस्कस करता हूँ गाइस, उनके फंडामेंटल्स भी अच्छे होते हैं, क्योंकि मैं फंडामेंटल भी चेक कर लेता हूँ। बट हाँ, कुछ स्टॉक होते हैं वो just they are only be considered for their technicals. वो टेक्निकली तो स्ट्रांग होते हैं और फंडामेंटल्स कुछ ज़्यादा मैं अच्छे नहीं कहूँगा उनके। तो बट ये ज़रूर है गाइस कि मैं जितने स्टॉक आपके साथ डिस्कस करता हूँ सारे के सारे अपने टारगेट अचीव करते हैं और some of them have gone above the targets और बियॉन्ड the targets. ठीक है guys, thank you for watching and will see you with the next video. Bye bye for now.